मन में बहुत सारी वृत्तियां आती हैं, बहुत सारे विचार आते हैं, कितनी सारी चीज़ वस्तुएं आप अपनी नज़र से देखते हैं, वो आपके मन में उतरती है, पर सब पर आपका मन नहीं टिकता। किसी एक विचार पर आपका मन टिकता होगा बहुत मुश्किल से, और जिस पर आपका मन टिकता है उसी को पाने के लिए लालायित भी होता है। मन का एक बहुत बुरा स्वभाव है भागना, मन का स्वभाव है चंचल होना, पर उसी मन का स्वभाव है कि आपको उस वस्तु की प्राप्ति कराना जिस जिस वस्तु को आप चाहते हो, ये मन ही तो कराता है। शांत होना बहुत आवश्यक है, बहुत। हमारी वृत्ति इतनी चंचल है कि एक सेकंड में कई प्रकार के और कितनी स्पीड से भागती हैं ये वृत्तियां और मन। आपको अगर एक मिनट दे दिया जाए और आपको ये कहा जाए कि आप नोट डाउन करो, आप लिख लो कि आपका मन कहाँ कहाँ भागा और क्या क्या सोचा, मुश्किल है। एक मिनट में आप कितना भागते हो ये लिख पाना मुश्किल है, ठीक है ना? ठीक है, नहीं लिख सकते। एक दिन में कितने ही विचार आपको आ घेरते हैं, आप लिख नहीं पाते, समझ नहीं पाते, उसको आप पकड़ नहीं पाते। मन इतना चंचल है, शायद घोड़े की गति इतनी चंचल नहीं, हवा की गति गति इतनी तेज नहीं जितनी तेज गति मन की होती है। पर वही मन यदि किसी चीज को पकड़ ले, मन में बहुत सारी वृत्तियां आती हैं, बहुत सारे विचार आते हैं, ये अच्छा है, ये बुरा है, कितनी सारी चीज़ वस्तुएं आप अपनी नज़र से देखते हैं, वो आपके मन में उतरती है, पर सब पर आपका मन नहीं टिकता, ठीक है ना? सब पर आपका मन नहीं जाता। देखता तो सब कुछ है, देखते तो आप सब कुछ हो, पर किसी एक पर आपकी वृत्ति ठहरती है और उसी को पाने के लिए आपका मन दौड़ता है और यत्न करता है। सौ में से एक दिन में, सौ नहीं, हजार नहीं, लाखों में से किसी एक विचार पर आपका मन टिकता होगा बहुत मुश्किल से, और जिस पर आपका मन टिकता है उसी को पाने के लिए लालायित भी होता है। मन का एक बहुत बुरा स्वभाव है भागना, मन का स्वभाव है चंचल होना, मन का स्वभाव है तेज गति से दौड़ना, पर उसी मन का स्वभाव है कि आपको उस वस्तु की प्राप्ति कराना जिस जिस वस्तु को आप चाहते हो, ये मन ही तो कराता है।
जिसके पीछे आपका मन लग गया वो लाखों में एक हो जाता है, करोड़ों में एक हो जाता है। वो चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, ये विवेक नहीं रहता, पर वो मुझे चाहिए, वो चाहे व्यक्ति हो, वो वस्तु हो, वो पदार्थ हो, चाहे वो कोई चीज़ हो, पर जहाँ मन लग गया तो अंधे की तरह लग जाता है। उसको भी बुद्धि सहायक बनती है, आप उसे सहायक बनते हो और आप उसे आदेश देते हैं कि मुझे ये वस्तु चाहिए। आप कैसे भी करके उसको हासिल करने का प्रयत्न करते हो और वो हासिल आपको होती भी है। ठीक है ना? मानते हो ना इस बात को? आज तक जो लोग डॉक्टर बने, जो लोग इंजीनियर बने, या जो लोग एस्ट्रोनॉट बने, ज्योतिष बने, या जो लोग साइंटिस्ट बने, ये सब उसी बुद्धि का परिणाम है। उसी बुद्धि का परिणाम है जिस बुद्धि ने बचपन में सोचा था कि मुझे ये बनना है। वो बनना है, उसके पीछे सारी वृत्तियां, सारे क्षण, आपका सारा समय उस बनने के पीछे लग गया और आप एक दिन उस जगह पर पहुंच गए जिस जगह पर आपको पहुंचना था। अब ये विचार करने की बात है कि इतनी सारी बुद्धियां, साइंटिस्ट इस जगत में कितने सारे, बहुत सारे, कितने प्लेन बन गए, कितने कंप्यूटर बन गए, कितने मोबाइल बन गए, कितने व्हाट्सएप बन गए, ऑनलाइन हो गया, अब तो क्या-क्या नहीं होता है, सब कुछ आपके यंत्रों के द्वारा संभव है। ये बुद्धि का कमाल है। बुद्धि ही है जो आपके बुद्धि को भी थका देती है, ऐसी बुद्धि है। कंप्यूटर बनना, छोटी सी इतनी चिप में आपके मोबाइल में देश दुनिया के खबरें आ जाती है। पहले कभी छोटे थे तब ये सोचा जाता था कि एक डिब्बा ऐसा है कि आप घर बैठे कहीं-कहीं की चीज़ें देख सकते हो, तो लोग हंसते थे <laughs> पागल है, ऐसा कैसे देख सकते हैं। कोई ज़माना ऐसा भी होगा कि जब आपको कोई ये कहता कि एक डिब्बा ऐसा आएगा जिसमें आप किसी की बात सुन सकते, और एक ऐसा भी कुछ साधन आएगा जिसमें आप किसी को देख सकते हैं। अरे ऐसा कैसे हो सकता है, <laughs> पागलपन कर रहा है। आज संभव है ना वीडियो कॉलिंग, संभव है, फोन मोबाइल संभव है। तो कभी कोई वो स्वप्न हुआ करता था या कभी कोई उस चीज़ को नकार सकता था, कभी उसको कोई सोच नहीं सकता था, पर आज वो संभव है। अब कहते हैं कि टीवी में से खुशबू आएगी, जो जो आप फूल देखोगे तो फूल की, अगर आप कुकिंग का वो देख रहे हो तो भोजन की ऐसी सब खुशबू आएगी। आज भले उस बात को लगता है कि हाँ, हंसी आती है, पर यह भी संभव है। इस यंत्र युग में कुछ भी असंभव नहीं है और साइंटिस्टों ने कुछ भी ऐसा नया नहीं किया है। पहले मंत्रों से होता था, अब यंत्रों से होता है। होता तो पहले भी था। दूरभाष, दूरश्रवण, ये हमारे शास्त्रों में सिद्धियां हैं और आज भी ऐसे योगी हैं जो दूरभाष, दूर बैठे किसी को सुन सकते हैं, दूर बैठे किसी को देख सकते हैं। आप जब महापुरुषों के पास जाते हो या आप ऐसे कोई संतों के पास जाते हो, तब बिना बताए आपके मन की बात जान लेना, आपको क्या आवश्यकता है, आपके मन को किस किस चीज़ की, किस किस ट्रीटमेंट की आवश्यकता है। शायद डॉक्टर को तो बताना पड़े, डॉक्टर को नाड़ी दिखानी पड़े, पर महापुरुषों को ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता, वो सहज में आपका स्कैन कर लेते। ये क्या है? ये उनकी वृत्ति जितनी सूक्ष्म है उतनी ही दूसरों पर प्रभाव डालती है, जितनी सूक्ष्म है उतना ही दूसरों का दूरभाष, दूरश्रवण, दूरदर्शन, ये पहले भी था। आज फ्लाइट आज निकली है ऐसा नहीं है। हमारे ज़माने में हमारे ऋषि मुनियों ने जो विमान ढूंढे थे या पुष्पक विमान की कथा आप जो रामायण काल में सुनते हैं वो तब भी, भी तो थे। आज नया नहीं है कुछ भी, पर फिर भी यंत्र युग में, पहले मंत्र युग में कुछ ऐसे लोगों के पास था जो मंत्र सिद्ध कर लिया करते थे, जैसे कि ऋषि मुनि, जैसे कि तपस्वी, जैसे कि योगी। आज वही यंत्र एक जनसाधारण मानव भी उपयोग में ला सकता है। ये कलयुग का अच्छे से अच्छा पहलू है कि इस यंत्र युग में आम जाम आम आदमी भी उन यंत्रों का उपयोग कर सकता है। दूरदर्शन, दूरश्रवण, दूरभाष, विमान, कंप्यूटर, ये सब बुद्धि की खोज है। पर अब क्या ये बात बताओ कि इतनी खोजें हो गई, इतना यंत्र युग हमारा इतना आगे आ गया, पर शांति तो नहीं आई। आई क्या? उतना ही हम पिछड़ते चले गए जितने हम यंत्रों में आगे चले गए। इसका मतलब ये मानना पड़ेगा कि बुद्धि ही सर्वश्रेष्ठ नहीं होती। जिस साइंटिस्ट ने कोई साइंस का रिसर्च किया हो, जिस साइंटिस्ट ने प्लेन खोज लिया हो, जिस साइंटिस्ट ने कंप्यूटर खोजा हो, उसको क्या शांति मिलती है? ना, उसको भी नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि बुद्धि का कमाल तो है यंत्र बनाना, बुद्धि का कमाल है सुख सुविधाओं को बढ़ाना, पर हृदय का कमाल है आपको शांत स्थल में पहुंचाना। हृदय और बुद्धि दोनों में सामंजस्य जब तक नहीं बैठता तब तक बुद्धि नीरी बुद्धू बनाती है।
इतने इतने यंत्र आगे बढ़ गए, इतने साइंटिस्ट मिल गए, फिर भी मनुष्य को शांत तो नहीं कर पाए। मुझे लगता है और पहले की अपेक्षा लोगों का चारित्र कम हुआ है, लोगों का शौर्य, बल और निर्भीकता गायब हुई है पहले की अपेक्षा, क्योंकि साधन बड़े हैं पर साधना नहीं बढ़ी। साधन तो हम उपयोग में लाते हैं पर साधना कितनी बड़ी। तो हमारी वृत्ति जितनी शांत होती है, इसीलिए हम आपको कहते हैं कि अंतर्मुख होना बहुत आवश्यक है। आप 24 घंटों में से 8 घंटे सो जाइए, 8 घंटे काम पे जाइए, कितने बचे? 8 बचे। 4 घंटे आप परिवार को दीजिए, कितने बचे? चार। चार घंटे तो कम से कम, 4 घंटे तो कम से कम भजन में लगाने चाहिए। चलो 4 ना लगा सको तो तो लगा सकते हो। वैसे कटौती तो सोने में होनी चाहिए, कटौती खाने में होनी चाहिए, पर चलो यहाँ कटौती कर लेते हैं, डिस्काउंट तो परमात्मा ने खुद ही दिया है, तो हमारी क्या बात है। तो 2 घंटे कम से कम जो व्यक्ति जप ध्यान में देता है, सुबह की संध्या, दोपहर की संध्या, दोपहर को ना कर सको कोई बात नहीं, शाम की संध्या जप करो, प्राणायाम करो, शास्त्र अध्ययन करो, सत्संग सुनो, संकीर्तन करो। इसमें अगर कम से कम आप 2 घंटा देते हो ना, किसी विश्व की ताकत मिलकर भी आपको पराजित नहीं कर सकती, किसी भी बात में, न शारीरिक बल में, न मानसिक, न बौद्धिक। तो यंत्र में हम बहुत उलझ गए हैं। वो और बात है कि साधनों का उपयोग तो करना चाहिए, हम मना नहीं करते, साधन तो ज़रूरी है आज के युग में, साधन का उपयोग ज़रूरी है, पर कितना, कब और कितने वक्त तक, वो हमारी विवेक की मति बताती है। बुद्धि तो बहुत कुछ कहती है, पर बुद्धि के साथ हृदय का तालमेल अगर ना बैठा तो फिर बुद्धि, ऐसे ऐसे बड़ी बड़ी कंपनियों के सीईओ हैं जो ये कहते सुने पाए गए हैं कि हमारे पास है तो सब कुछ, पर जितनी शांति सादगी में है उतनी शांति हमारे ऐश्वर्य में नहीं। जितनी सादगी और जितनी शांति भारत के योग में है उतनी हमारे देशों में नहीं है। ये वही बुद्धि के प्रखर विद्वान कहते हैं। तो इसका मतलब मानना पड़ेगा कि बुद्धि कितनी ही चल जाए, पर जहां हृदय आपको शांत और संतुष्ट कर सकता है उतना बुद्धि नहीं कर सकती। इसीलिए हृदय को खुराक देना बहुत आवश्यक है, और हृदय का खुराक है श्रद्धा।
जितनी आपके चित्त में श्रद्धा अधिक है उतना ही आप बलवान हैं।